नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश-प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश से आज दो बड़ी खबरें सुकून देने वाली है। एक में प्रधानमंत्री की तारीफ है तो दूसरे में ईमानदारी का तोहफा। पुणे के श्रीमंत दगड़ू सेठ हलवाई सार्वजनिक गणपति ट्रस्ट ने इस बार ऑगमेंटेड रियलिटी तकनीक के जरिए भक्तों को घर बैठे आरती की सुविधा उपलब्ध कराई है। इसकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खास रूप से प्रशंसा की है। दूसरी सुखद खबर यह है कि मुंबई ने ईमानदारी में भी कीर्तिमान स्थापित किया है। एक सर्वे के जरिए इसका खुलासा हुआ है। ये सर्वे पूरी दुनिया में किया गया था। इस सर्वे में ये पता चला है कि मुंबई दुनिया का दूसरा सबसे ईमानदार शहर है। ये जानकारी महिंद्रा एंड महिंद्रा के सर्वे सर्वा आनंद महिंद्रा ने ट्वीट करके दी है। राहत भरी खबर यह है कि राशन कार्ड पाने के लिए अब तहसीलदार कार्यालय में वार्षिक पारिवारिक इनकम सर्टिफिकेट के बजाय अब आवेदनकर्ताओं का इनकम गारंटी पत्र मान्य होगा। ऐसे में गरीब और जरूरतमंदों को सरकारी योजना का अनाज उपलब्ध होगा। हैरान करने वाली खबर यह है कि पुणे के एक हड़पसर पुलिस ने एक पत्रकार को व्यापारी से 5 लाख रुपए की फिरौती मांगने के आरोप में गिरफ्तार किया है। पत्रकार का नाम अर्जुन लक्ष्मण शिरसाट है। अर्जुन पुणे के एक बड़े अखबार में काम करता था। ये खबर भी कम हैरान करने वाली नहीं। मुंबई में मीरा रोड पुलिस द्वारा पकड़े गए नशीला पदार्थ केस में गड़बड़ी किए जाने की जानकारी सामने आई है। इस मामले में मीरा रोड पुलिस स्टेशन में 5 पुलिसकर्मी संदेह के घेरे में आ गए हैं। दरअसल ड्रग केस में जोन के एक डीसीपी ने जांच शुरू की तो पूरा सच सामने आया। तो आइए अब इन 5 खबरों को विस्तार से जानते हैं।
कोरोना को देखते हुए गणेश उत्सव इस वर्ष भी सादगी से मनाने की अपील केंद्र और राज्य सरकार ने की थी। अपील पर पूरी तरह अमल करते हुए पुणे के श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई सार्वजनिक गणपति ट्रस्ट ने इस बार ऑगमेंटेड रियलिटी तकनीक के जरिए भक्तों को घर बैठे आरती की सुविधा उपलब्ध कराई है। इसकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खास रूप से प्रशंसा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी शुभकामना संदेश का पत्र ट्रस्ट को भेजा है। लगातार ये दूसरा साल है जब महाराष्ट्र में बेहद धूमधाम से मनाए जाने वाले इस त्योहार पर महामारी की छाया हावी है और तीसरी लहर की आशंका के बीच सादगीपूर्ण तरीके से पूजा का आयोजन हो रहा है। श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई गणपति के एक न्यासी महेश सूर्यवंशी ने कहा कि शहर के सबसे प्रिय देवता की प्राण प्रतिष्ठा को मुख्य मंदिर के अंदर सादगीपूर्ण तरीके और कोविड 19 के नियमों का पालन करके किया गया है। निकाय प्रशासन ने सभी गणेश मंडलों से सादगी से त्योहार मनाने की अपील की है और भीड़-भाड़ से बचने के लिए ऑनलाइन दर्शन की व्यवस्था करने को कहा है। हम उस पर पूरी तरह अमल कर रहे हैं।
मुंबई के ईमानदारी में भी कीर्तिमान स्थापित किया है। एक सर्वे के जरिए इसका खुलासा हुआ है। ये सर्वे पूरी दुनिया में किया गया था। इस सर्वे में ये पता चला है कि मुंबई दुनिया का दूसरा सबसे ईमानदार शहर है। ये जानकारी महिंद्रा एंड महिंद्रा के सर्वे सर्वा आनंद महिंद्रा ने ट्वीट करके दी है। सर्वे दुनिया के चार महाद्वीपों के 16 शहरों में करवाया गया था। ईमानदारी की परख करने वाला ये सर्वे बड़े ही अनोखे अंदाज में करवाया गया था। इस अनोखे सर्वे को द वॉलेट एक्सपेरिमेंट का नाम दिया गया था। इसके तहत सभी 16 शहरों में अलग-अलग जगहों पर रुपए से भरे बटुए गिराए गए थे। इसके बाद लौटाए गए बटुओं के आधार पर शहरों को उनकी ईमानदारी की रैंकिंग मिली है। सर्वेक्षण के दौरान कुल एक बटुए यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका तथा एशिया के विभिन्न शहरों में गिराए गए थे। हर बटुए में एक मोबाइल नंबर के पारिवारिक फोटो, कूपन, बिजनेस कार्ड्स और स्थानीय मुद्रा के हिसाब से 50 डॉलर रखे गए थे। इन बटुओं को पार्क, शॉपिंग मॉल और सड़कों के किनारे गिराया गया था। इसके बाद सर्वेक्षण करने वाले लोगों ने मॉनिटर करना शुरू किया कि आखिर इन बटुओं के साथ क्या होता है। मुंबई में जीपीओ के पास गिराए गए बटुए को वैशाली नाम की एक महिला और स्टैम्प बेचने वाले व्यक्ति ने वापस लौटा दिया था। बटुआ लौटाने वालों में से एक वीडियो एडिटर राहुल रॉय भी है। राशन कार्ड पाने के लिए तहसीलदार कार्यालय में वार्षिक पारिवारिक इनकम सर्टिफिकेट के बजाय अब आवेदनकर्ताओं का इनकम गारंटी पत्र मान्य होगा। ऐसे में गरीब और जरूरतमंदों को सरकारी योजना का अनाज उपलब्ध होगा। राज्य सरकार के अन्न, नगरीय आपूर्ति और ग्राहक सुरक्षा विभाग ने यह सर्कुलर जारी किया है। राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा योजना के लाभार्थी के रूप में शामिल नहीं राशन कार्ड धारकों को वार्षिक पारिवारिक इनकम गारंटी पत्र सक्षम प्राधिकरण के पास जमा कराना अनिवार्य है। नए राशन कार्ड की मांग करने वाले नागरिकों को गारंटी पत्र देना होगा। राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा योजना में शामिल किए जाने के बाद तकनीकी प्रक्रिया पूरी होने पर राशन कार्ड धारकों को अनाज उपलब्ध होगा। विभाग के अनुसार राशन कार्ड धारकों की संख्या बढ़ेगी, उसके अनुसार राज्य सरकार से अनाज मिलने की जरूरत है। इसके बाद ही नए राशन कार्ड धारकों को अनाज देना संभव हो पाएगा। ये जानकारी अनाज वितरण कार्यालय के सूत्रों से मिली है। लोगों ने इस फैसले का स्वागत किया है। अनेक गरीब और जरूरतमंदों के साथ समस्या थी कि वह आय से संबंधित प्रमाण पत्र हासिल नहीं कर पाए थे। पुणे के हड़पसर पुलिस ने एक पत्रकार को व्यापारी से पाँच लाख रुपए की फिरौती मांगने के आरोप में गिरफ्तार किया है। पत्रकार का नाम अर्जुन लक्ष्मण शिरसाट है। अर्जुन इससे पहले पुणे के एक बड़े अखबार में काम करता था। वह वर्तमान में किसी अखबार के लिए काम नहीं करता है। जानकारी के अनुसार हड़पसर क्षेत्र के हिंगनियाली के 32 वर्षीय व्यवसायी ने हड़पसर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। अर्जुन ने व्यवसायी को फोन कर फिरौती की मांग की। उस फोन कॉल से ये बात सामने आई है कि इस व्यवसायी से पहले भी वह पाँच लाख रुपए की फिरौती मांग चुका है। घटना गुरुवार शाम करीब साढ़े चार बजे हड़पसर के मालवाड़ी रोड स्थित कुमार पीका सोसाइटी में हुई।
शिकायतकर्ता की गांधी चौक में दुकान है। चालक अपनी दुकान से सिगरेट, डील, बीड़ी और गोलियां ले जा रहा था। खुद को पत्रकार बताने वाले अर्जुन शिरसाट ने टेंपो रोक दिया। चालक घबरा गया। उसने मुझसे बात कराई तो अर्जुन शिरसाट ने कहा, तुम अपने टेंपो में सिगरेट और बीड़ी बेच रहे हो, मुझे पाँच लाख रुपए दो, नहीं तो भारी पड़ेगी, और फोन कट कर दिया। टेंपो चालक ने चाबी मांगी तो आरोपी ने जान से मारने की धमकी दी। बोतल से सिर पर वार कर उसे घायल कर दिया। हड़पसर पुलिस ने फिरौती का मामला दर्ज कर लिया है। मुंबई में मीरा रोड पुलिस द्वारा पकड़े गए नशीला पदार्थ केस में गड़बड़ी किए जाने की जानकारी सामने आई है। इस मामले में मीरा रोड पुलिस स्टेशन में पांच पुलिसकर्मी संदेह के घेरे में आ गए हैं। दरअसल ड्रग केस में जोन एक के डीसीपी ने जांच शुरू की है। मीरा रोड पुलिस स्टेशन के सहायक पुलिस इंस्पेक्टर नितिन जगताप, सतीश निकम, संतोष पाटिल, जाधव और अतुल गोसावी की टीम ने 12 सितंबर की रात पौने बारह बजे पूनम गार्डन मार्ग में यूनिक कॉरम बिल्डिंग के पास जाल बिछाकर यह कार्रवाई की थी। आनंद त्रिवेदी, इमरान मोहम्मद अंसारी दोनों के यहाँ पहुंचने पर पुलिस ने दोनों को कस्टडी में ले लिया। उनके पास से नशीला पदार्थ 30 ग्राम एमडी जब्त किया गया। इसकी कीमत पैंतालीस हजार रुपये बताई गई थी। इस मामले में सतीश निकम ने शिकायत दर्ज कराई थी, लेकिन दर्ज केस में गड़बड़ी होने की जानकारी सामने आने के बाद जोन एक के डीसीपी अमित काले ने इसकी जांच शुरू की है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इन पांच पुलिसकर्मियों ने आपस में मिलकर नशीले पदार्थ की बिक्री करने वाले एक तस्कर के खिलाफ केस दर्ज किया था। उस तस्कर को बचाने के लिए गिरफ्तार किए गए तस्कर को घटनास्थल पर बुलाया गया था। इसमें आर्थिक लेन देन होने की आशंका जांच में पाई जा रही है। पुलिस द्वारा जब्त किए गए एमडी के 30 ग्राम से अधिक होने का संदेह है। नशीले पदार्थ की तस्करी करने वाले से सुपारी लेकर ये केस दर्ज किए जाने की आशंका जताई जा रही है। पुलिस के हाथ एक क्लिप लगा है और सीसीटीवी और अन्य चीजों की जांच की जा रही है।
नए कृषि कानूनों को पास हुए एक साल पूरे हो गए हैं। राजधानी नई दिल्ली की सीमाओं पर तो किसान डटे ही हैं। आज काला दिवस भी मनाया जा रहा है। शिरोमणि अकाली दल की अगुवाई में संसद तक एक मार्च भी प्रस्तावित है। हालांकि दिल्ली पुलिस ने कई जगहों पर बैरिकेडिंग करके रास्ते बंद कर दिए हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस सांसद शशि थरूर को गधा कहने के बाद उठे राजनीतिक तूफान के चलते तेलंगाना कांग्रेस प्रमुख ए रेवंत रेड्डी ने माफी मांग ली और उन्होंने अपनी टिप्पणी वापस ले ली। शशि थरूर ने माफीनामा स्वीकार करते हुए खुशी जाहिर की है। बड़ी खबर बाजार से भी है। सेंसेक्स साठ हजारी बनने को बेताब है। सेंसेक्स ने गुरुवार को ही उनसठ हजार का आंकड़ा छुआ था और आज उनसठ हजार पाँच सौ के स्तर के ऊपर पहुंच गया है। इससे माहौल सकारात्मक बने रहने के आसार जताए जा रहे हैं। बिहार से अजीबोगरीब मामला सामने आया है। पटना के मोहित श्रीवास्तव ने राज्य के वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू से मिलकर सांप का विष निकालने के लिए लाइसेंस देने का अनुरोध किया है। इसके पहले भी वे इस तरह की अनुमति मांग चुके हैं। अच्छी खबर यह भी है कि केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री धाम दर्शन के लिए खोले जाएंगे, लेकिन यात्रियों की संख्या सीमित होगी।
देवस्थानम बोर्ड की वेबसाइट पर पंजीकरण करने के बाद यात्रियों को प्रतिदिन ई पास जारी किए जाएंगे। प्रबंधन के अनुसार कोविड महामारी के कारण इस बार भी चार धामों में सीमित संख्या में ही दर्शन होंगे। आइए अब देश के इन पांच बड़ी खबरों पर विस्तृत नजर डालते हैं। नए कृषि कानूनों को पास हुए एक साल पूरे हो गए। राजधानी की सीमाओं पर तो किसान डटे ही है। आज काला दिवस भी मनाया जा रहा है। शिरोमणि अकाली दल की अगुवाई में संसद तक एक मार्च भी प्रस्तावित है। हालांकि दिल्ली पुलिस ने कई जगहों पर बैरिकेडिंग करके रास्ते बंद कर दिए हैं। पुलिस का कहना है कि कोविड को देखते हुए मार्च की इजाजत नहीं है। नई दिल्ली में धारा 144 लगा दी गई है। शिरोमणि अकाली दल ने पुलिसिया कार्रवाई को अघोषित आपातकाल करार दिया है। कई रूट बंद होने से एनएच 9 और एनएच 24 पर भयंकर जाम लगा है। यमुना ब्रिज विकास मार्ग पर भी गाड़ियों की लंबी कतार लगी है। आईटीओ पर भी 5 किलोमीटर लंबा जाम है। राउंड अबाउट पुसा से शंकर रोड की तरफ जाने वाला ट्रैफिक पुसा रोड की तरफ डाइवर्ट किया गया है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने पंडित श्रीराम शर्मा और बहादुरगढ़ सिटी मेट्रो स्टेशन के एंट्री और एग्जिट गेट्स बंद कर दिए हैं। शिरोमणि अकाली दल का आरोप है कि गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब, जहां से मार्च शुरू होना है, उसे घेर कर दिल्ली की सीमाएं सील की जा रही हैं। पार्टी की नेता हरसिमरत कौर बादल ने एक वीडियो भी ट्वीट किया है। दूसरी तरफ पुलिस की एक तरफ से कहा गया, गुरुद्वारा रकाबगंज से संसद तक शिरोमणि अकाली दल का मार्च जो आज होना है, कोविड वायरस को फैलने से रोकने के लिए वर्तमान गाइडलाइंस के तहत उसकी इजाजत नहीं है। नई दिल्ली जिले में धारा 144 लगा दी गई है। कांग्रेस सांसद शशि थरूर को गधा कहने के बाद उठे राजनीतिक तूफान के चलते तेलंगाना कांग्रेस प्रमुख ए रेवंत रेड्डी ने माफी मांग ली और उन्होंने अपनी टिप्पणी वापस ले ली। रेवंत ऑस्कर फर्नांडिस के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए बेंगलुरु गए थे। उन्होंने शुरू में अपनी आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया था। यहां तक कि तेलंगाना के आईटी और उद्योग मंत्री के टी रामा राव को फर्जी खबर ट्वीट करने के लिए झूठा कहा था, लेकिन उनकी ऑडियो क्लिप वायरल हो गई, जिससे उन्हें माफी मांगने पर मजबूर होना पड़ा। रेड्डी ने ट्वीट किया, मैंने शशि थरूर जी से बातचीत करके ये बताया कि मैं अपनी टिप्पणी वापस लेता हूं और दोहराता हूं कि मैं अपने वरिष्ठ सहयोगी को सर्वोच्च सम्मान देता हूं। उन्होंने थरूर को उनके शब्दों से पहुंची किसी भी तरह की ठेस के लिए खेद व्यक्त किया। बाद में ट्वीट का जवाब देते हुए तिरुवनंतपुरम से सांसद थरूर ने ट्विटर पर कहा, मुझे रेवंत रेड्डी ने फोन कर जो कहा गया था उसके लिए माफी मांगी। मैं उनके खेद की अभिव्यक्ति को स्वीकार करता हूं और इस दुर्भाग्यपूर्ण प्रकरण को पीछे छोड़कर खुश हूं। रेवंत ने टीआरएस सरकार की प्रशंसा करने पर शशि थरूर को निशाने पर लिया था। वायरल ऑडियो में वह शशि थरूर को गधा कह रहे थे। सेंसेक्स ने गुरुवार को ही उनसठ हजार का आंकड़ा छुआ था और आज सेंसेक्स उनसठ हजार पाँच सौ के स्तर के ऊपर पहुंच गया है। गुरुवार को उनसठ हजार एक सौ दशमलव सोलह अंकों के स्तर पर बंद होने के बाद आज सेंसेक्स करीब दो सौ अड़सठ अंकों की तेजी के साथ उनसठ हजार चार सौ नौ अंकों के स्तर पर खुला और देखते ही देखते उनसठ हजार पाँच सौ के ऊपर पहुंच गया। शेयर बाजार भी खुलने के बाद चंद मिनटों में ही सेंसेक्स ने उनसठ हजार पाँच सौ बयासी दशमलव छत्तीस अंकों का अपना उच्चतम स्तर छू लिया। सेंसेक्स तेजी से साठ हजारी बनने की राह पर दौड़ता दिख रहा है। निफ्टी में भी आज शानदार तेजी देखी जा रही है। सरकार की तरफ से आए अहम फैसलों के बाद टेलीकॉम शेयरों में तेजी देखी। टेलीकॉम पर सरकार के फैसले का सबसे ज्यादा फायदा वोडाफोन और आइडिया को होगा। कंपनी का शेयर आज सत्ताईस दशमलव सैंतीस प्रतिशत उछाल के साथ ग्यारह दशमलव चालीस रुपए पर बंद हुआ। ऑटो सेक्टर से जुड़े ऐलान के बाद ऑटो पार्ट्स बनाने वाली कंपनी बॉश का शेयर पाँच प्रतिशत की मजबूती के साथ पंद्रह हजार दो सौ अट्ठानवे रुपए पर बंद हुआ। जानकारों की माने तो इस महीने के अंत या अगले महीने की शुरुआत में सेंसेक्स साठ हजार के लेवल को छू सकता है। बाजार की तेजी अगले साल तक जारी रहेगी। हो सकता है कि अक्टूबर में थोड़ा करेक्शन हो, पर दिवाली के समय बाजार इकसठ हजार के लेवल को छू सकता है। सेंसेक्स साठ हजार का लेवल इस महीने के अंत तक या अगले महीने की शुरुआत में छू सकता है। बिहार में सांप पकड़कर उससे जहर निकालने के लिए कारोबारी सरकार से अनुमति मांग रहे हैं। पटना के मोहित श्रीवास्तव ने राज्य के वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू से मिलकर सांप का विष निकालने के लिए लाइसेंस देने का अनुरोध किया है। उन्होंने 2016 में भी जहर निकालने के लिए लाइसेंस की अनुमति मांगी थी। मोहित ने 31 अगस्त 2021 को फिर एक बार आवेदन पर कार्रवाई करने का आग्रह किया है। बताया जा रहा है कि मोहित उत्तराखंड और झारखंड में सांप पकड़ने और उसका जहर निकालने का काम कर चुके हैं। वहीं अपने पास साढ़े चार सौ जहरीले सांप होने का दावा भी करते हैं। बिहार में अभी तक किसी को सांप पकड़कर उसका जहर निकालने की अनुमति नहीं दी गई है। बताया जाता है कि सांप के एक ग्राम जहर की कीमत अठारह से पच्चीस हजार रुपए के बीच होती है। मोहित की माने तो देश में बावन प्रजाति के सांप मिलते हैं, लेकिन इनमें केवल चार प्रजातियों के सांप ही ऐसे होते हैं जिनके काटने से व्यक्ति की मौत हो सकती है। करैत, किंग कोबरा, रसेल वाइपर और सौ शील्ड वाइपर इन चारों में शामिल है। बता दें कि सांप के जहर से केवल नुकसान ही नहीं बल्कि फायदा भी होता है। आज बाजार में कई तरीके के ऐसे दवा भी उपलब्ध है जो सांप के जहर से ही तैयार किए जाते हैं। कई रोगों का इलाज इससे किया जाता है। कोविड महामारी के कारण इस बार भी चार धामों में सीमित संख्या में ही दर्शन होंगे। पिछले साल की तरह इस बार भी केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री धाम में दर्शन के लिए यात्रियों की संख्या सीमित होगी। देवस्थानम बोर्ड की वेबसाइट पर पंजीकरण करने के बाद यात्रियों को प्रतिदिन ई पास जारी किए जाएंगे। कोविड जांच की निगेटिव रिपोर्ट के साथ कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने पर ही दर्शन की अनुमति होगी। सरकार की ओर से शीघ्र ही यात्रा शुरू करने की अधिसूचना जारी करने के बाद देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड की ओर से आज एसओपी जारी की जाएगी। कोर्ट का फैसला आने के बाद सरकार यात्रा की तैयारियों में जुट गई है।
28 जून को हाईकोर्ट ने कोरोना संक्रमण के खतरे और सरकार की आधी अधूरी तैयारियों के चलते चारधाम यात्रा पर रोक लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट से एसएलपी वापस लेकर सरकार फिर से हाईकोर्ट पहुँची। अब कोर्ट की ओर से यात्रा पर से रोक हटाने से सरकार को राहत मिली है। चारधाम देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविनाथ रमन ने बताया कि सरकार की ओर से यात्रा शुरू करने की अधिसूचना जारी की जाएगी, जिसके बाद बोर्ड की ओर से चार धामों में कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए एसओपी जारी की जाएगी। यात्रा के लिए तैयारियाँ पूरी है। शंघाई सहयोग संगठन की अहम बैठक में ऑनलाइन संबोधन में पीएम ने स्पष्ट शब्दों में अफगानिस्तान का जिक्र किया और बढ़ते कट्टरपंथ से बने खतरे की ओर सबका ध्यान खींचा। प्रधानमंत्री मोदी जब हिंदी में कट्टरता पर आगाह कर रहे थे तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान टकटकी लगाए सुन रहे थे। दूसरी तरफ नाम बदलने को लेकर न्यूजीलैंड में बवाल जारी है। न्यूजीलैंड की माओरी पार्टी ने 14 सितंबर को देश के नाम को आधिकारिक तौर पर आओटेरोआ में बदलने के लिए याचिका शुरू की है। ये बवाल भले ही एक नई शुरुआत को लेकर हो, लेकिन नई शुरुआत तो अंतरिक्ष यात्रियों ने की है। अब तक के सबसे लंबे मिशन में अंतरिक्ष स्टेशन पर 90 दिनों के प्रवास के बाद तीन चीनी अंतरिक्ष यात्री धरती पर लौट आए हैं। नी हाइशेंग, लियू बोमिंग और टेंग होंगबो दोपहर डेढ़ बजे के बाद शेनझोउ 12 अंतरिक्ष यान से उतरे। इस कीर्तिमान के बावजूद इंसान अभी पीछे है। उदाहरण है तालिबान। यही कारण है कि तालिबान को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने करारा झटका दिया है। आईएमएफ ने अफगानिस्तान के साथ अपने संबंधों को फिलहाल खत्म कर लिया है। आईएमएफ ने कहा कि तालिबान के नेतृत्व वाली सरकार की मान्यता पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में स्पष्टता आने तक अफगानिस्तान के साथ उसका जुड़ाव निलंबित रहेगा। इसके अलावा पाकिस्तान से भी बुरी खबर है। वहां की सरकार और प्रशासन चिंतित है। कारण है कि वहां बीते कुछ समय से गोलीबारी की घटनाएं देखी जा रही है। आज यहां खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के लोअर डिर जिले में अंतिम संस्कार कार्यक्रम में गोलीबारी में 8 लोगों की मौत हो गई, जबकि 15 अन्य घायल हो गए। रिपोर्ट में बताया गया है कि लोगों के दो समूहों के बीच भूमि विवाद को लेकर अंतिम संस्कार की नमाज के दौरान गोलीबारी हुई। तो आइए दुनिया से जुड़ी इन 5 बड़ी खबरों को क्रम से जानते हैं।
मौजूदा समय में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के क्षेत्र में इस्लामिक कट्टरपंथ तेजी से बढ़ा है। अफगानिस्तान में लोकतांत्रिक सरकार के समय आतंकवाद काफ़ी हद तक काबू में था और हक्कानी नेटवर्क तालिबान अलकायदा के बड़ी संख्या में आतंकी जेल में थे, लेकिन अब सैकड़ों आतंकी जेल से रिहा किए जा चुके हैं और यह पूरा क्षेत्र कट्टरपंथी ताकतों का सुरक्षित ठिकाना बन चुका है। इसे लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने इशारों में ही दुनिया को बड़ा संदेश देने की कोशिश की है। शंघाई सहयोग संगठन की अहम बैठक में ऑनलाइन संबोधन में प्रधानमंत्री ने स्पष्ट शब्दों में अफगानिस्तान का जिक्र किया और बढ़ते कट्टरपंथ से बने खतरे की ओर सबका ध्यान खींचा। प्रधानमंत्री मोदी जब हिंदी में कट्टरता पर आगाह कर रहे थे तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान टकटकी लगाए सुन रहे थे। दरअसल अफगानिस्तान में आतंकियों के सत्ता में आने के बाद क्षेत्र में अस्थिरता का खतरा पैदा हो गया है। वैसे भारत ने तालिबान के काबुल में सत्ता हथियाने के बाद एक बार बातचीत भी की है।
लेकिन उसे मान्यता देने पर अभी वेट एंड वॉच की नीति अपना रहा है। आज जब पीएम को वैश्विक मंच और खासतौर से अफगानिस्तान के आस पड़ोस के देश के नेताओं के सामने बोलने का मौका मिला तो पीएम ने सीधे तौर पर कट्टरपंथ को क्षेत्र के लिए खतरा बताया और उसे आश्रय देने वाले पाकिस्तान को खूब सुनाया। नाम बदलने को लेकर न्यूजीलैंड में बवाल जारी है। न्यूजीलैंड की माओरी पार्टी ने 14 सितंबर को देश के नाम को आधिकारिक तौर पर आओटेरिया में बदलने के लिए एक याचिका शुरू की है। आओटेरिया का अर्थ स्वदेशी तेरे माओरी भाषा में लंबे सफ़ेद बादल की भूमि है। इसके साथ ही माओरी पार्टी ने पीएम जेसिंडा अर्डन से न्यूजीलैंड के सभी कस्बों, शहरों और स्थानों के नामों की माओरी बदलने की अपील की है। माओरी पार्टी का कहना है कि तेरे माओरी इस देश की पहली और आधिकारिक भाषा रही है। स्वदेशी लोग इतिहास को मिटाने और नज़रअंदाज किए जाने से नाराज़ है। हम 21वीं सदी में जी रहे हैं, ऐसे में इसे बदले जाने की सख्त ज़रूरत है। पार्टी ने कहा है कि माओरी भाषा का इस्तेमाल 1910 से 1950 के दौरान 90 फीसदी से गिरकर 26 फीसदी हो गया। सिर्फ 40 सालों में क्राउन ने हमारी भाषा को छीन लिया है और हम इसके प्रभाव को आज तक महसूस कर रहे हैं। मौजूदा वक्त में सिर्फ तीन फीसदी लोग माओरी भाषा बोलते हैं। पीएम जैसिंडा अर्डन ने अब तक इस याचिका पर कोई कमेंट नहीं किया है, लेकिन उन्होंने 2020 में देश के भीतर आउटेरिया शब्द के इस्तेमाल को सकारात्मक बताया था। कुछ किंवदंतियों में माना जाता है कि कुपे की बेटी ने सबसे पहले न्यूजीलैंड की ज़मीन को खोजा था, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि उसके डोंगी के नाम पर इसे नाम दिया गया था। अब तक के सबसे लंबे मिशन में अपने देश के पहले अंतरिक्ष स्टेशन पर 90 दिनों के प्रवास के बाद तीन चीनी अंतरिक्ष यात्री धरती पर लौट आए हैं। नी होइशेंग, लिउ बोमिंग और टैंग होंगबो दोपहर एक बजकर तीस मिनट के बाद शेनझोउ ट्वेल्व अंतरिक्ष यान से उतरे। गोबी रेगिस्तान में उतरने के लिए अंतरिक्ष यान के पैराशूटिंग के फुटेज दिखाए गए, जहां यह हेलीकॉप्टर और ऑफ रोड वाहनों से मिला था। कुछ मिनट बाद तकनीशियनों के एक दल ने कैप्सूल का हैच खोलना शुरू किया, जो बिल्कुल ठीक हालत में दिखाई दिया। 17 जून को लॉन्च करने के बाद मिशन कमांडर नी और अंतरिक्ष यात्री लिउ और टैंग दो स्पेस वॉक पर गए और एक 10 मीटर मैकेनिकल आर्म को तैनात किया। उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी के नेता शी जिनपिंग के साथ एक वीडियो कॉल किया। जिनपिंग ने 2003 से अब तक 14 अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजा है। इसके साथ ही वह पूर्व सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद ऐसा करने वाला तीसरा देश बन गया है। चीनी अंतरिक्ष कार्यक्रम की गोपनीयता और सैन्य समर्थन पर यूएस की आपत्तियों के कारण अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से बाहर किए जाने के बाद चीन ने अपने स्वयं के अंतरिक्ष स्टेशन कार्यक्रम की शुरुआत की। अफगानिस्तान पर कब्जा जमाने वाले तालिबान को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने करारा झटका दिया है। आईएमएफ ने अफगानिस्तान के साथ अपने संबंधों को फिलहाल खत्म कर लिया है।
आईएमएफ ने कहा कि तालिबान के नेतृत्व वाली सरकार की मान्यता पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में स्पष्टता आने तक अफगानिस्तान के साथ उसका जुड़ाव निलंबित रहेगा। वैश्विक संस्था ने कहा कि वह अफगानिस्तान के आर्थिक हालात से बेहद चिंतित है और उसने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से देश में किसी मानवीय संकट को रोकने के लिए तत्काल कदम उठाने का आग्रह किया है। आईएमएफ के प्रवक्ता गेरी राइस ने कहा कि अफगानिस्तान के साथ हमारा जुड़ाव तब तक स्थगित कर दिया गया है जब तक कि सरकार की मान्यता पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के भीतर स्पष्टता नहीं हो जाती। बता दें कि तालिबान ने 15 अगस्त को अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया था। तब से ही देश में हालात खराब है और हिंसा का दौर चल रहा है। कई वैश्विक नेताओं ने घोषणा की है कि वे तालिबान के शासन को राजनयिक मान्यता देने से पहले देखेंगे कि वह एक समावेशी अफगान सरकार और मानवाधिकार जैसे मुद्दों पर अपने वादों को पूरा करती है या नहीं। रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की जैसे देशों ने आगे बढ़कर तालिबान को एक मौका देने की बात जरूर कही है, लेकिन अब तक किसी भी देश ने आधिकारिक तौर पर तालिबान सरकार को मान्यता देने की बात नहीं कही है। पाकिस्तान में बीते कुछ समय से गोलीबारी की घटनाएं देखी जा रही है। यहाँ खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के लोअर डीर जिले में अंतिम संस्कार कार्यक्रम में गोलीबारी में आठ लोगों की मौत हो गई है, जबकि पंद्रह अन्य घायल हो गए। रिपोर्ट में बताया गया है कि लोगों के दो समूहों के बीच भूमि विवाद को लेकर अंतिम संस्कार की नमाज के दौरान गोलीबारी हुई। गोलीबारी में आठ लोग मारे गए, वहीं पंद्रह अन्य घायल हुए हैं। घायलों को समीप के अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनमें दस की हालत गंभीर है। कुछ दिनों पहले पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में शिविर के रास्ते को लेकर एक विवाद हुआ था, जिसमें महिला सहित एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत हो गई थी, जबकि तीन अन्य घायल हो गए थे। पुलिस ने बताया था कि घटना कोहाट जिले के गमकोल अस्थायी शिविर में तब यह घटना हुई जब शिविर के मार्ग को लेकर रिश्ते के दो भाइयों के परिवार में विवाद हो गया। स्थानीय प्रशासन मामले पर नजर बनाए हुए है ताकि कई और भी इस तरह की घटनाओं को न दोहराया जा सके। कुछ लोगों ने सरकारी तंत्र पर सवाल खड़ा किया है। उनका कहना है कि लोगों में कानून के डर नाम की चीज रह ही नहीं गई है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।